क्यों पवन सिंह के जितने भी कंटेम्प्रेरी को स्टार हैं उनमें पवन सिंह को लेकर अलग सी दहशत है। दहशत हम इसलिए बोल रहे हैं कि क्या पवन सिंह नया करेंगे और लोगों को पसंद आ गया, फिर उनकी खींची हुई लकीर पर हमें चलना पड़ेगा। सारी चीज़ें हैं जो पवन सिंह के जितने भी कंटेम्प्रेरी को स्टार हैं, चाहे वो खेसारी लाल यादव रहे हों, दिनेश लाल यादव निरहुआ रहे हों, या फिर की जो जनरेशन रही हो वो सारे एक्टर रहे हों, उन सब में एक दहशत होती है, एक डर सा रहता है कि पवन सिंह क्या नया कर देंगे और दर्शक उन सारी चीज़ों को कैच कर लेंगे और फिर अगर हम वही चीज़ रिपीट करेंगे। आपने अभी देखा कि कुछ दिनों पहले पवन सिंह ने एक गाना स्टेज पर गाया, हल्फा मचा कर गई। इस पर हमने वीडियो भी बनाया है, आप चाहे तो वो वीडियो देख सकते हैं। उस गाने को अजय सिंह ने गाया था, या आप सभी जानते हैं अजय सिंह बहुत ही अच्छे सिंगर हैं, लेकिन जब इसे पवन सिंह ने गाया तो भोजपुरी में अरविंद अकेला कल्लू, समर सिंह जैसे कई कलाकारों ने इस पर एक वर्जन ही बना डाला, यानी कि सेम उसी लिरिक्स पर उन्होंने गाना बना लिया और ये गाना आजकल खूब धमाल मचा रहा है। और तो और पुदीना वाला सॉन्ग ही ले लीजिए, पुदीना में जिस तरह से लुंगी गंजी में पवन सिंह आते हैं उसके बाद तो इसका ट्रेंड चल जाता है। राकेश मिश्रा से भी पहले खेसारी लाल यादव ने भी ऐसा ही वीडियो बनाया। और तो और रवि पंडित की किस्मत भी चमक गई। रवि पंडित को पुदीना वाले सॉन्ग के पहले आपने कैमरे के पीछे ही देखा होगा, लेकिन उसके बाद जब पुदीना वाला सॉन्ग आया तो उसके बाद आपने देखा होगा रवि पंडित आपको कई गानों में नजर आए। फिर अरविंद अकेला कल्लू ने लेला नेनुआ बेचा और अब कच्चा बादाम, ये सारे गाने पवन सिंह के पुदीना वाले सॉन्ग से इंस्पायर हैं। वैसे आपको बता दें, लुंगी और गंजी का ट्रेंड तो वो उत्तर प्रदेश में कई सालों से चल रहा है। पवन से पहले भी कई कलाकारों ने पहना, लेकिन उसके पहले लोगों ने इसे इतनी तरजीह नहीं दी, या यूं कह ले कि दर्शकों ने इतना ऑब्जर्व नहीं किया। लेकिन जैसे ही पवन सिंह ने इसे वेयर किया, लोगों ने इसे ऑब्जर्व भी किया और तुरंत अपने गानों में अप्लाई भी किया। यानी कि पवन सिंह एक ब्रांड है। पवन सिंह ने जो अपने विवादित स्टेज शो पे बोला था वो कहीं ना कहीं सही है, क्योंकि लोग पवन सिंह को फॉलो बुरी तरह करते हैं, पूरी तरह नहीं बुरी तरह करते हैं कि वो पवन सिंह जो कुछ लेकर आते हैं सभी जानते हैं, दर्शकों को ये पसंद आ चुका है और हम भी इसे ट्राई कर सकते हैं। तो क्या कहेंगे आप हमारे इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट।